पिछले एपिसोड में आपने देखा कि काल को मारने के बाद देवमानस aryan की सूझबूझ और बहादुरी से खुश होकर शैतानों से लड़ने के लिए उसे एक शक्ति शस्त्र देते हैं, जिसमें अग्नि, पृथ्वी, वायु, जल और आकाश की शक्ति होती है। और aryan को शैतान युविका की दुनिया के बारे में बताते हैं।
Triloki से शादी और Triloki के आजादी के बीच बस मनी हासिल करने भर का फासला है। <laughs> हम आ रहे हैं महारक्षक।
aryan युविका की तलाश में उसकी खूबसूरत दुनिया में पहुंचता है, जहां उसका सामना नन्ही परियों और एक बूढ़ी औरत से होता है। बूढ़ी औरत aryan को तीर मारकर उसकी उम्र को छीन लेती है और खुद जवान होकर फ्लाइंग माउंटेन की तरफ भाग जाती है। मगर aryan उसका पीछा करते हुए जब फ्लाइंग माउंटेन की तरफ बढ़ता है तो रास्ते में वो भी बूढ़ा होने लगता है। अब देखिए आगे।
मैं बूढ़ा क्यों होता जा रहा हूँ? मेरे शरीर में इतनी भी शक्ति नहीं है कि मैं अपना शक्ति अस्त्र उठा सकूं।
छोड़ दो उसे। मुझे फिर से उम्र का शरबत चाहिए जवान होने के लिए।
<laughs> नौजवान, पूरे नौजवान, कितना खुश कर दिया है तुमने मुझे, तुम्हें अंदाजा भी नहीं है। <laughs> मेरी बहन युविका से मिलना चाहोगे? हाँ, बस थोड़ा इंतजार करना होगा तुम्हें। आइए, ले जाओ इसे, कैद में बंद कर दो, क्योंकि ये अब भी हमारे काम का है। है ना छोटी?
लोगों से छीनी हुई उम्र हम पर ज्यादा देर तक नहीं टिकती। आज मैं फिर से बूढ़ी हो गई थी।
ले जाओ इसे।
हम आज ही धरती पर जाकर इतने लोगों की उम्र छीनेंगे ताकि हम हमेशा के लिए जवान रह सकें।
छोटी, पता नहीं क्यों बहुत कमजोरी महसूस हो रही है।
बस इतनी सी बात। चलो चलो चल के किसी की उम्र चुराते हैं।
हाँ, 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 हाँ। कौन हो तुम लोग?
आ, आ,
अब इसे देख तो सही, कितनी बड़ी दुकान है ये।
ये दुकान नहीं है, मॉल है, मॉल।
इंसान, इंसान, इतने सारे इंसान छोटी। <laughs> दो कान <laughs> और सिर्फ एक ही नाक। <laughs>
रुक, वो देखो वहां तुम्हारी तकदीर। जानते हो कौन है वो? उनका नाम है राज यश खोसला, जिसके बेटे के बर्थडे में तुम्हें परफॉर्म करना है। बस तुम अब अपना जलवा दिखा दो, 2 महीने में पूरी दुनिया तुम्हारी फैन हो जाएगी।
आज तो बहुत मजा आएगा छोटी, बहुत सारी उम्र मिलने वाली है चुराने को।
Excuse me ma'am, please.
Hello, I am Raj Yash Khosla. मैंने बनाई थी वो super duper hit film Exactly.
प्यार का घोंसला।
<laughs> You are smart, I like that.
But पापा, आपने तो बोला था कि आप मेरे बर्थडे पे फेरिश को बुलाओगे।
बेटा ये असली परियां हैं, देखो कितनी ब्यूटीफुल लग रही हैं दोनों।
बट पापा, ये लोग के पास विंग्स नहीं है।
बेटा
मुझे कुछ नहीं सुनना है, मुझे अभी के अभी विंग्स वाली फेरिश चाहिए। ये क्या है? ये तुम्हारे लिए नहीं है। पापा, आंटी को बोलो ना मुझे चाहिए।
हाँ हाँ दिलवाता हूँ बेटा, पहले आंटियों की परफॉर्मेंसेस तो देख ले हैं। <laughs>
तो शुरू करें?
मम्मी, आपको ऐसा नहीं लग रहा कि कुछ लोग चीख रहे हैं?
बेटा लग तो ऐसा रहा है।
और मैं क्या, मजा ही आ गया burger with French fries and ice cream खा के, है ना। ओए ओए ओए, और पीछे, ओए, और मुझे जल्दी से वॉशरूम जाना है। ओए ओए ओए, मुझे रास्ता पता नहीं है, और चल ना, मुझे लेके चल।
हाँ, जाना तो पड़ेगा, हर स्टॉल से बर्गर जो खाए हैं। मम्मी, और कितने टाइम? इतना खाने की क्या जरूरत है?
रुक, अभी चढ़ाती हूँ तेरी भी उम्र।
ओ चलो चलो, जल्दी चलो जल्दी चलो।
धरती पर युविका का आगमन हो गया है। इसका तात्पर्य यह है कि aryan किसी दुविधा में है।
अगर युविका को नहीं रोका गया तो पूरे मानव जाति की जीव ऊर्जा चुरा लेगी।
मैं aryan को ढूंढने की कोशिश करती हूँ। कम ऑन aryan, कहाँ हो? मैंने तुम्हें पहले ही कहा था मत जाओ, पर जहां भी गए हो प्लीज रिमेम्बर, तुम महारक्षक हो। अगर तुम हार गए तो हम सब हार गए।
मुबारक हो, दुनिया की उम्र मुबारक हो छोटी।
एक बार Maharakshak Aryan हमें मिल जाए तो फिर बादशाह Triloki हमेशा हमेशा के लिए हमारे हो जाएंगे। तो यहाँ छुपी है हमारी मोहब्बत की भेंट। हम आ रहे हैं Maharakshak Aryan, हम आ रहे हैं। <laughs>
हाँ, क्या हो गया भाई, क्या हो गया भाई? और गाड़ी के नीचे कोई स्पीड ब्रेकर आ गया क्या है पिसू?
जस्ट चिल लिली, खाली घर आया है।
है ना? मैं क्या इतनी जल्दी घर आ गया? नहीं मतलब गेस्ट को तो खाना शाना खिलाने के बाद कुछ मीठा शीठा भी तो खिलाया जाता है ना।
मैंने आपको मॉल में पूछा था कि आप कुछ मीठा खाएंगी तो आपने मना कर दिया।
ओहो, ओ भाई ये क्या भला बात हुई भाई, उस समय मूड नहीं था, अब हो गया। अब मूड का क्या, अब मुझे गोली थोड़ी ना मार दोगे आप, हैं?
लिली, घर में आइसक्रीम है, मीठी है, खा लेना।
ओए पुत्रा, ओए अगर मैंने घर की बनी हुई आइसक्रीम घर में बैठ के खानी होती तो फिर मैं जलंधर छोड़ के इतने बड़े शहर मुंबई में क्यों आती भला? तो देखो साफ बात ये है कि भाई अब तो हमारा मूड बन गया है। पता क्या, ओए हाजी अली के पास वो जो आइसक्रीम पार्लर है ना, बड़ा famous है, ओए उसकी रबड़ी विद आइसक्रीम खाने को मन कर रहा है भाई।
हाजी अली तो बहुत दूर है, आप थक भी गई होंगी।
और नहीं नहीं, मैं कोई थकी शकी नहीं हूँ।
ओके, चलते हैं चलते हैं।
ओ, ये लो। <laughs> युविका की महल में छोरा और दुनिया भर में ढिंढोरा।
कौन हो तुम? क्या हुआ है आपको?
ये पूछो क्या नहीं हुआ है। पर अरसे बाद किसी इंसान को शैतान जुइका की कैद में देखा है, पर तुम कौन हो?
मैं देवों का दूत हूँ, aryan. उन शैतान बहनों को खत्म करने के इरादे से धरती लोक से आया हूँ, मगर आप यहाँ कैसे?
मैं यहाँ का बाशिंदा नन्ना हूँ। मेरी उम्र पर मत जाओ, मैं उतना बूढ़ा नहीं हूँ जितना दिखता हूँ। कभी मैं भी आज़ादी से अपनी इस दुनिया में उड़ा करता था अपने दोस्तों के साथ, लेकिन मैंने जब उन शैतान बहनों का विरोध किया तो उन्होंने मेरे पंख काट दिए।
चिंता मत करो, मैं तुम्हें और तुम्हारे दोस्तों को युविका की कैद से आजाद कराऊंगा। पर क्या ये खूबसूरत दुनिया हमेशा से ऐसी थी?
कभी ऐसा भी था कि ये दुनिया बहुत खूबसूरत हुआ करती थी, प्रेम और शांति से भरपूर। यही पहचान थी हमारे राज ध्रुविका की, जब तक महाराज ध्रुव जिंदा थे। लेकिन महाराज ध्रुव के मरने के बाद उनकी दोनों पागल बेटियों ने इस पर कब्जा कर लिया और हद तो तब हो गई जब वो दोनों शैतान Triloki के प्यार में पड़ गई और उससे शादी करने के सपने देखने लगी। Triloki ने इस प्यार के उपहार के बदले उन्हें हमेशा जवान और खूबसूरत बने रहने के लिए शैतानी ताकत दी और फिर उन दोनों बहनों ने उस शैतानी ताकत का इस्तेमाल इंसानों पर करना शुरू कर दिया। मगर जब इस बात का पता पांच देवों को चला तो उन्होंने उन बहनों को हमेशा के लिए उन्हीं की दुनिया में कैद कर दिया, जिससे वो इंसानियत के लिए खतरा न बन सके। मगर जवानी और खूबसूरती की चाह ने उनको इतना शैतान बना दिया कि उन्होंने अपने लोगों को भी नहीं बख्शा, जिसका जीता जागता उदाहरण
तुम्हें आजाद मैं कराऊंगा। मेरे शक्ति शस्त्र, मुझे तुम्हारी जरूरत है, मेरे पास आओ। मेरे पास आओ मेरे शक्ति शस्त्र। I need you, I need you.
aryan, मुझे बचाओ, बचाओ मुझे। ये क्या हो गया? कहाँ हो तुम? दिख नहीं रहा कुछ। अरे रे, ये कैसे हुआ? aryan, तुम सच में महारक्षक हो।
हाँ दोस्त, लेकिन अब हमें साथ मिलकर इस दुनिया को बचाना है।
हाँ।
अब हमें यहाँ से निकलना होगा।
अरे आग, आग, जल्दी आओ, आकर बुझाओ इस आग को।
अरे इतनी भयानक आग कैसे लगी? बाकी दोनों कैदी कहाँ गए? चल।
aryan, मैं तुम्हें अपनी सेना के साथ नीचे वाली पहाड़ी पे मिलूंगा। अपना ख्याल रखना।
तुम चिंता मत करो, सब सही हो जाएगा। चलता हूँ।
छोटी छोटी आग, कुछ तो गड़बड़ है। हमारे महल में आग लग रही है छोटी, गड़बड़ है कुछ।
बेवकूफो, तुमने महारक्षक को जाने कैसे दिया?
ये सब छोड़ दो छोटी, चलो चलो चलो।
aryan अभी तक वापस नहीं आया। युविका बाहर आ गई है। कहीं aryan.
क्या हुआ Miyaki?
aryan कहाँ थे? युविका इस दुनिया में आ गई है।
इसी बात का डर था मुझे।
युविका को रोकने का अब एक ही तरीका है।
क्या तरीका है?
युविका जब भी किसी की उम्र चुराती है तो उसे एक बॉटल में बंद कर लेती है। ऐसे उसने अभी तक जितने भी लोगों की उम्र चुराई है उन्हें कई सारी बॉटल्स में बंद करके उन्हें एक तहखाने में रखा है। अगर हमें युविका को रोकना है तो सबसे पहले हमें उस तहखाने तक पहुंचना होगा।
तो चलो फिर। नहीं, उसके तहखाने तक पहुंचना इतना आसान नहीं होगा। कोई ना कोई मुश्किल जरूर आएगी। कोई दैत्य, कोई चुड़ैल या फिर कोई पानी का दरिया।
इस बार आग का।
कोई बात नहीं, मैं उसे जंप करके पार कर लूंगा। और वैसे भी मेरे पास तक्षक का दिया हुआ शस्त्र है।
शक्तिशाली होने के साथ साथ स्मार्ट भी होते जा रहे हो। उस आग के दरिया को पार करने के लिए जब तुम जंप करोगे तो वो भी उतना ही ऊंचा हो जाएगा।
फिर क्या किया जाए? प्लीज ये मत कहना कि कोई ऐसी चीज चाहिए जो कि युविका के पास है।
I am impressed. तुम ठीक कह रहे हो। उस आग के दरिया को पार करने के लिए तुम्हें एक चाबी चाहिए होगी जो युविका के गले में है।
तो फिर ठीक है, अगर युविका को हराने की चाबी उसी के पास है तो हम वो उसी से हासिल करेंगे।
शुक्र है हमारी मेहनत का कतरा कतरा महफूज है। अब देखते हैं महारक्षक हमारा क्या बिगाड़ता है।
बता के जाना चाहिए था aryan. बेटा तुम घर पे नहीं होते हो तो मुझे बहुत फिक्र हो जाती है।
सॉरी चाची, वो एक ज़रूरी काम आ गया था इसलिए मुझे जाना पड़ा। चाची सॉरी, लेकिन मुझे अभी फिर जाना होगा।
ठीक है जाओ, बल्कि जल्दी जाओ। जाओ aryan, जो आज यहाँ के हालात है ना, अगर तुम यहाँ रहोगे तो भी मुझे बहुत फिक्र हो जाएगी।
लेकिन क्यों? अभी तो आप कह रही थी कि जब मैं घर पे नहीं होता हूँ तो आपको चिंता होती है, और अभी आप फट से मान गई।
क्या नहीं, कौन? लिली नानी।
हाँ बेटा, वो तुम्हारी आंटी वो आई हुई है इधर।
उनको देखकर ऐसा लगता है कि वो मिक्सर ग्राइंडर है और उनके अंदर बहुत सारे पत्थर ग्राइंड हो रहे हैं, कड़ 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 कड़।
अब बेटा तुम्हें बाहर जाके काम करना है ना, तो प्लीज जाओ, पर अपना ख्याल रखना। जाओ।
जैसा आप लोगों ने बताया लिली आंटी के बारे में, अगर ऐसा है तो आप लोग भी अपना ख्याल रखें।
ठीक है, हम उनके लिए एक रक्षक नियुक्त करेंगे जो चारों पहर उनकी रक्षा करेगा।
नन्ना,
हाँ aryan, आओ aryan, इस पुदम्पू पर आकर जल्दी से बैठ जाओ। वहां पर युविका के सिपाहियों का चारों तरफ पहरा है। इस पुदम्पू से वहां जाएंगे तो वहां जल्दी पहुंच जाएंगे।
नन्ना, आपको ऐसे खुली हवा में आजाद देखकर मुझे अच्छा लगा।
नन्ना ने आज एक कसम खाई है aryan कि जो जो युविका ने हमसे छीना है वो वो मैं अपनी प्रजा को वापस दिलवाऊंगा।
ऐसा जरूर होगा नन्ना, मैं आपसे वादा करता हूँ कि आपकी कसम निभाने में मैं आपकी मदद करूंगा।
अब नन्ना को कैसा डर जब उसका मित्र खुद महारक्षक।
हाँ नन्ना, मैं युविका के खिलाफ युविका की शक्तियों को यूज करूंगा और जीत हमारी होगी।
यो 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 यो,
ऐसे नन्ना, आपकी सेना कहाँ है?
नन्ना की सेना हाजिर हो। ये रही हमारी सेना।
कहाँ है सेना?
यही तो है नन्ना की सेना।
ये लोग, ये आपकी सेना है?
नन्ना और उसके दोस्त कुछ भी हो पर डरपोक नहीं है। नन्ना तो इसमें विश्वास रखता है कि अगर दिल काबिल हो तो उसके बाजू भी काबिल हो जाते हैं। क्यों दोस्तों?
ठीक है नन्ना, तो अब मैं चलता हूँ और मैं जल्द वापस आऊँ।
रुको aryan, ये लो।
aryan, ये युविका के खुफिया जीव शक्ति के खजाने का नक्शा है। सबसे ऊंची पहाड़ी पे, सबसे ऊंची गुफा पर ये है।
इस पे ये सिंबल्स क्या है?
ये तो मैं नहीं जानता aryan, पर ये नक्शा वहीं का है।
ठीक है, कोई बात नहीं, शुक्रिया नन्ना।
aryan, तुम हमारे पौधंपों का इस्तेमाल कर सकते हो
Thanks a lot Nanna.
और अपना ख्याल रखना।
शायद यही रास्ता होगा। अरे बाप रे, अब ये क्या है? इस पे पैर रख के देखता हूँ।
ये मैं कहाँ फंस गया? कोई तो तरीका होगा इसे क्रॉस करने का। क्या करूं क्या करूं क्या करूं क्या करूं?
ये युविका के खुफिया जीव शक्ति के खजाने का नक्शा है।
नन्ना का मैप, शायद उससे कुछ हो जाए। सिंबल्स, ये तो इन सिंबल से मिलते हैं। वाह, मिल गया। यस, ये रास्ता है। Yes, I did it. Very good.
छोटी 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 शिकार।
इस बार हम इसे नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे। बाहर आओ महारक्षक आर्यन। क्या हुआ? बाहर आओ,
अब अंदर छुपकर कोई फायदा नहीं है महारक्षक आर्यन, बाहर आ जाओ।
बाहर आओ महारक्षक आर्यन।
युविका, मुझे छोड़ दो। तुम जो कहोगी मैं वो करने को तैयार हूँ। मैं फिर से बूढ़ा नहीं होना चाहता। मुझसे मेरी उम्र मत छीनो, please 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 Yuvika, please Yuvika.
बेवकूफ समझ के रखा है। पिछली बार तेरी थोड़ी सी जिंदगी की उम्र बख्शकर हमने जो गलती की थी वो दोबारा नहीं करेंगे। खींच लूंगी तेरे शरीर से तेरी उम्र का एक एक कतरा। हाँ, ये
बड़ी बड़ी क्या हो गया? क्या कर दिया? अरे aryan, बड़ी बड़ी
aryan, तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुमने मेरी छोटी पर हमला किया कैसे? लेकिन तू हमारी तीर से बच कैसे गया? हाँ?
तुम्हारी बेवकूफी की वजह से युविका, मुझे कोई तीर लगा ही नहीं था। मैं तो बस नाटक कर रहा था। अब एक युविका तो मर चुकी है, अब तुम्हारी बारी।
aryan, मैं तुम्हारा मकसद कभी पूरा नहीं होने दूंगी।
युविका।
aryan, तुम मुझे कभी नहीं पकड़ पाओगे और मेरी दुनिया में तो कभी नहीं। <laughs> ये क्या हो रहा है मेरे साथ? ये क्या हो रहा है मेरे साथ? aryan, ये तुमने गलत किया।
युविका, जो लोग दूसरों के लिए गड्ढा खोदते हैं ना, वो उसमें खुद गिर जाते।
ओए ओए, बड़ों को ऐसे करके बात करते हैं।
जी हाँ, वो मैं अपने घर जा रहा था, गलती से।
ये तो मेरा ही घर है।
हाँ फिर तो ठीक है भाई।
आप कौन है?
और मैं <laughs> लिली आंटी, लिली आंटी। हाँ। ओए, ज्यादा स्ट्रेस लेने की कोई जरूरत नहीं है। हाँ, और मुझे पता है कि तू आज ना कौन सा काम करके आया है। हाँ।
हैं?
आर्यन, तू अब आया है, ये कोई वक्त है तेरे आने का? हाँ, तुझे कुछ ख्याल है कि नहीं? देखो अपना घर याद है? याद है कि हम दोनों हैं, पिस्सू है और मैं हूँ। हाँ
भैया, मम्मी के साथ कमरे में चलो। आपको पता है, आपका फिक्र करते करते मेरा 1 किलो घट गया है।
वो अच्छी बात हुई ना।
आर्यन, तू सीधे अभी के अभी अपने कमरे में चल। आउट।
अच्छा क्या हो गया है आपको? और ये घर में वियर्ड लेडी कौन है?
बेटा, ये वही वियर्ड लेडी है जिसके बारे में हमने तुम्हें बताया था। अगर एक मिनट भी मैं तुझे उसके पास छोड़ देती ना तो बस तेरा वही हाल होता जो हमारा पूरे दिन उन्होंने किया है।
क्या किया उसने आपके साथ? कुछ बुरा किया क्या?
बहुत बुरा किया। आर्यन, लिली आंटी तो यहीं रहने वाली है, कल मालूम नहीं क्या क्या होगा। चल पिस्सू, बहुत काम है।
ओ गॉड, कितना थक गया हूँ। कहीं मैं होल्ड तो नहीं हो रहा हूँ? नहीं नहीं, सब ठीक है, बस थोड़ा थका हुआ। पर चलो एटलीस्ट सब सेफ तो है। ये सोचकर एक सुकून की नींद तो ले ही सकता है महारक्षक आर्यन।
नरक नरसिम्हा की जय हो।
मैं जानता हूं मेरे काले साए, तू आज अपने मालिक के लिए वो खुशखबरी लाया है जिसे सुनने के लिए सदियों से मेरे कान तरस रहे हैं। बताओ मुझे, मेरी शैतान रानियों ने मेरी आजादी की वो मणि उस महारक्षक आर्यन से कैसे हासिल की?
और कितनी तकलीफें देके मारा उसे। पर यह खुशखबरी लेकर मेरी शैतान रानियां खुद क्यों नहीं आई यहां?
माफ करना शैतान बादशाह, Maharakshak Aryan ने उन दोनों बहनों और युविकाओं को खत्म कर दिया है।
नहीं!
इतना ही नहीं नरक नरसिम्हा, उस Maharakshak Aryan ने हमारे साथियों को मारना शुरू कर दिया है और इसकी शुरुआत उसने शैतान रानियों की बस्ती से की।
यानी उस चींटी के भी पर निकल आए हैं। वो ये भूल गया है कि वो ये हिमाकत करके शेर की मांद में मुंह डाल रहा है, लेकिन इस बार उसे ऐसा मुंह तोड़ जवाब मिलेगा कि सोचना तो दूर, उसे संभलने तक का भी मौका नहीं मिल पाएगा।
लेकिन मालिक, उसने फिर से अपनी चाल बदल दी तो?
<laughs> अब वो कितनी भी चालें क्यों ना बदल ले और वो देवमन उसकी कितनी भी सुरक्षा क्यों ना कर ले, लेकिन अब उसकी मौत दूर नहीं है, क्योंकि पाताल की ये परतें दिन ब दिन कमजोर हो रही हैं और मैं ताकतवर। ये परतें बहुत ज्यादा दिनों तक मेरे क्रोध की अग्नि को नहीं झेल पाएंगी और वो दिन धरती के उस महारक्षक के विनाश का दिन होगा, उसके विनाश का दिन।